कोरोना संक्रमण को दूर करने के लिए शहर की तरह ग्रामीण अस्पतालों में कोरोना से संबंधित सभी आवश्यक चिकित्सा सुविधाएं स्थापित करें। ग्रामीण क्षेत्रों में कोई भी मरीज इलाज के अभाव में वंचित न रहे, ऐसे नितिन राउत द्वारा कहा गया है। राउत ने महानिर्मिति कोराड़ी के कोविड केयर सेंटर का दौरा किया और निरीक्षण किया। वह उस समय बात कर रहे थे। महानिर्मिति और दत्ता मेघे मेडिकल कॉलेज और Shalinitai Meghe hospital and research centre ने संयुक्त रूप से कोराड़ी के ग्रामीण स्वास्थ्य परीक्षण केंद्र में कोविड केयर सेंटर की स्थापना की। संभागीय आयुक्त डॉक्टर संजीव कुमार, जिला परिषद के प्रभारी मुख्य कार्यकारी अधिकारी शालिनीताई मेघे अस्पताल के अधीक्षक doctor Kamal Kishore Phutane, doctor Dilip Gaud, doctor Deepak Selokar, जिला सर्जन डॉक्टर देवेंद्र पाटकर, चिकित्सा अधीक्षक मुकेश गजभिये। इस अवसर पर संजय देशपांडे, मुख्य अभियंता राजेश पाटिल, राजकुमार तस्कर, अनिल आष्टीकर, राजेंद्र राउत, तहसीलदार अरविंद हिंग, समूह विकास अधिकारी अंशुजा गराटे उपस्थित थे। कोविड केयर सेंटर कोराड़ी क्षेत्र के लोगों के लिए राहत लेकर आया है, यह कहते हुए डॉक्टर राउत ने कहा कि केंद्र हल्के कोविड सकारात्मक रोगियों पर तत्काल उपचार सक्षम करेगा। कोराड़ी महादुला क्षेत्र के मरीजों को अब इस केंद्र के कारण इस क्षेत्र में उपचार मिलेगा। यह मामला संतोषजनक है। बेड की संख्या को 20 से बढ़ाकर 50 करें और यहाँ मरीजों के लिए पोस्ट कोविड सुविधाएं भी स्थापित करें। मरीजों की बढ़ती संख्या को देखते हुए बेड की संख्या बढ़ाने की आवश्यकता है। उन्होंने यह भी कहा कि इसके लिए निर्माण प्रस्ताव को तुरंत मंजूरी के लिए भेजे। केवल स्पर्शोन्मुख और हल्के कोविड सकारात्मक रोगियों के अलावा रोगियों को अलगाव और उपचार के लिए यहाँ भर्ती किया जाएगा। कोविड केयर सेंटर में वर्तमान में 20 बेड की क्षमता है, जिसमें 10 बेड ऑक्सीजन की सुविधा है। यहाँ मरीजों का इलाज किया जाएगा। कोविड केयर सेंटर में 5 डॉक्टर, 5 नर्स और 3 परिचारक है। डॉक्टर राउत ने कामठी में उप जिला अस्पताल का निरीक्षण किया। उस समय उन्होंने मुख्य अभियंता राजू घुगे को कामठी के उप जिला अस्पताल में महानिर्मिति के खापरखेड़ा थर्मल पावर स्टेशन के 42 क्यूबिक मीटर क्षमता वाले ऑक्सीजन संयंत्र को स्थानांतरित करने के लिए तत्काल कार्रवाई करने का निर्देश दिया। यहाँ कोरोना के मरीजों के लिए अतिरिक्त 100 बेड की संख्या बढ़ाई जानी चाहिए। ग्रामीण क्षेत्रों में अत्याधुनिक स्वास्थ्य प्रौद्योगिकी पर आधारित प्रणालियां स्थापित की जानी चाहिए। उन्होंने पाटकर को संभागीय आयुक्त को तुरंत एक प्रस्ताव प्रस्तुत करने का निर्देश भी दिया। पालक मंत्री डॉक्टर राउत के हाथों कामठी रोड पर आशा अस्पताल में ऑक्सीजन प्लांट का उद्घाटन भी किया गया। यह ऑक्सीजन प्लांट 100 जंबो सिलेंडर की जगह लेगा। उन्होंने कहा कि यह ऑक्सीजन की उपलब्धता से ग्रामीण क्षेत्र को राहत मिलेगी। यह कोविड केयर सेंटर में 160 बेड है और प्रत्येक बेड में ऑक्सीजन की सुविधा है। अस्पताल के निदेशक ने कहा कि ऑक्सीजन संयंत्र को पीएसए नामक नवीनतम तकनीकी पर बनाया गया है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट, BCN news.